दिल्ली सरकार के खिलाफ हल्ला बोल, सड़कों पर उतरे छात्रों ने काटा बवाल, जान बचाकर भागी एमसीडी मेयर।
तो capital TV की जो टीम है वो राव इंस्टीट्यूट कोचिंग सेंटर के बिल्कुल बाहर है। आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये पूरा छात्रों का जो पूरा जो हुजूम है, जो सैकड़ों की तादाद में छात्र यहाँ पर आपको नजर आ रहे हैं, ये इंसाफ के लिए बैठे हैं सड़कों पर और इनका साफ तौर पर कहना है कि जब तक इंसाफ नहीं मिलेगा वो सड़कों से हटने वाले नहीं हैं। आपको बता दें कि यहाँ पर उनतीस जुलाई की सुबह एलजी वी के सक्सेना भी पहुंचे थे, जिन्होंने छात्रों को मनाने की काफी कोशिश की, उन्हें भरोसा दिलाया कि दो दिन का वक्त दीजिए, जांच में सबको सामने आया जाएगा और जो कंपनसेट है वो पीड़ित परिवारों को दिया जाएगा। लेकिन उसके बावजूद ये छात्र यहाँ पर तैयार नहीं हैं और उनका साफ तौर पर कहना है कि इस पूरे इलाके में old rajendra nagar में जहां पर बच्चे आईएएस की तैयारी के लिए पहुंचते हैं, जो छात्र, उनसे लाखों रुपया ऐंठा जाता है और इस पूरे इलाके में कमर्शियल एक्टिविटीज को अंजाम दिया जाता है, जबकि ये पूरा इलाका रेजिडेंस इलाका है। लेकिन यहाँ पर लंबी लंबी आठ आठ माले की बिल्डिंगें बना दी गई हैं, बेसमेंट में लाइब्रेरियां बना दी गई हैं, जहाँ पर छात्रों का शोषण किया जाता है और जो पीड़ित छात्र है वो ना चाहते हुए भी उसके घर वाले लोन लेके उन्हें यहाँ पर पढ़ने के लिए भेजते हैं। लेकिन एक हादसा, इस हादसे में जिसमें तीन छात्रों की जान चली गई, उसने कई सवाल खड़े किए। साथ ही साथ, अ, ना सिर्फ दिल्ली सरकार, यहाँ पर आम आदमी पार्टी की सरकार के साथ साथ एमसीडी को भी लेकर कई सवाल खड़े हो रहे हैं। बताया जा रहा है इस पूरे इलाके में अगर एक छोटा सा साइकिल पर अगर कोई शख्स नींबू भी बेचता है तो उससे भी वसूली की जाती है। यहाँ पर, यहाँ पर वसूली का पूरा ये जो सिस्टम है, जो पूरा नेक्सस है, वो काम करता है। इसमें सारे कॉर्पोरेट जो आईएएस की तैयारी के लिए जो कोचिंग सेंटर हैं उनकी मिली भगत है। यानी यहाँ पर पूरा जो एक फेलियर, ना सिर्फ फेलियर है बल्कि एक भ्रष्टाचार का बड़ा, अ, कहें कि एक खुलासा हुआ है, एक बड़ा कांड इसे कह सकते हैं। एक तीन छात्रों की जान ने कई सवाल खड़े कर दिए और एक इस दिल्ली के अंदर जो नेक्सस चल रहा था उसका भी खुलासा किया है।
दिल्ली के राउ IAS Coaching Centre के बेसमेंट हादसे पर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने दिल्ली सरकार, Delhi Police और MCD commissioner को नोटिस जारी किया है। आयोग ने 14 दिन के अंदर डिटेल रिपोर्ट मांगी है। साथ ही मुख्य सचिव को निर्देश दिया गया है कि राज्य में नियमों का उल्लंघन करने वाले सभी कोचिंग सेंटर्स का पता लगाएं। दूसरी तरफ हादसे के तीसरे दिन भी सिविल सेवा अभ्यर्थियों और स्थानीय लोगों ने राउ IAS Coaching Centre के बाहर अपना विरोध प्रदर्शन जारी रखा। राउ आईएएस स्टडी सर्कल के एक छात्र ने कहा कि बेसमेंट में कोई बायोमेट्रिक लॉक सिस्टम ही नहीं था। वहां दो दरवाजे थे, एक शाम 6 बजे बंद हो जाता था। दरअसल हादसे वाले दिन ये दावा किया जा रहा था कि बायोमेट्रिक लॉक खराब होने के कारण ही छात्र बेसमेंट में फंस गए थे।
मीडिया रिपोर्ट्स में सामने आया है कि जल भराव के संबंध में अधिकारियों से कई शिकायतें की गई, लेकिन इस पर कोई कार्रवाई नहीं की गई। इससे नजर आता है कि अधिकारियों ने लापरवाही की। वहीं आयोग ने पटेल नगर इलाके में जल भराव के कारण पानी में फैले करंट से सिविल सेवा की तैयारी कर रहे छात्र की मौत पर भी संज्ञान लिया है। विरोध प्रदर्शन पर बैठे लोगों का कहना है कि जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं हो जाती तब तक विरोध जारी रहेगा। हम कैंडल मार्च और भूख हड़ताल भी करेंगे। हमारी मांगे राव के आईएएस स्टडी सर्कल से पीड़ित परिवार के सदस्यों को नैतिक आधार पर फौरन मुआवजा और सुरक्षा चूक के लिए जिम्मेदार लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की है। सोमवार को दिल्ली हाईकोर्ट में चीफ जस्टिस मनमोहन और जस्टिस तुषार राव गेडेला की बेंच के सामने दिल्ली कोचिंग हादसे की जांच के लिए पैनल गठित करने की मांग वाली जनहित याचिका दायर की गई थी। साथ ही इस पर फौरन सुनवाई की मांग की गई थी, जिस पर बुधवार यानी 31 जुलाई को सुनवाई होगी। वहीं दिल्ली के मुख्य सचिव नरेश कुमार ने सोमवार को राजस्व मंत्री आतिशी को पहली रिपोर्ट सौंपी। उन्होंने कहा कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को कोचिंग सेंटर पर बाढ़ के कारणों का पता लगाने का निर्देश दिया गया है। वो जल्द ही इसकी फाइनल रिपोर्ट सौंपेंगे। कल ही केंद्रीय गृह मंत्रालय ने भी जांच के लिए 5 सदस्यीय कमेटी का गठन किया है। ये 30 दिनों में अपनी रिपोर्ट सौंपेगी, जिसमें हादसे के कारण, हादसे के लिए जिम्मेदार लोगों का जिक्र होगा। साथ ही ऐसे हादसों से बचने के उपाय और नीति में बदलाव की सिफारिश भी होगी।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो छात्र हैं वो साफ तौर पर उन्हें कहना है कि अब सरकार को कुछ सख्त एक्शन लेना होगा, लेकिन यहाँ पर भरोसा दिया जा रहा है छात्रों को, बार-बार ये कहा जा रहा है कि जांच चल रही है। अभी तक Delhi Police ने भी सिर्फ सात लोगों को गिरफ्तार किया है और जिसमें से यहाँ पर एमसीडी की तरफ से कहा जा रहा है कि उन्होंने सख्त एक्शन लिया है, लेकिन वो सख्त एक्शन भी आपको बता दें दो मामूली अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया गया है, लेकिन जो बड़े अधिकारी हैं जिनकी इस पूरे जो गोरख धंधा चल रहा था उसमें मिली भगत थी, उनसे कोई सवाल नहीं किया जा रहा है, उन पर कोई उंगली नहीं उठाई जा रही है, जिससे इन छात्रों का जो क्रोध है, जो गुस्सा है, वो बढ़ता ही जा रहा है। और जिस तरह से ये छात्र अब प्रोटेस्ट कर रहे हैं उससे साफ है कि आने वाले दिनों में यहाँ पर ये प्रोटेस्ट एक आंदोलन का रूप भी ले सकता है, क्योंकि छात्रों को साफ तौर पर कहना है कि ये सिस्टम का बड़ा फेलियर है।
पहले तो ये ये बताए क्लियरली कि कितनी मौतें हुई है, ठीक है ना। अभी तक ये नहीं बता रहे कि अभी एक न्यूज आ रही है अनऑफिशियली, संभवी करके लड़की, उसकी जो बॉडी है वो उसके फैमिली वालों को अनऑफिशियली हैंड ओवर कर दी गई है। वो कहा कि ये वो नहीं बता रहे सब कुछ।
इतने बच्चों की हम मानते हैं कि पंद्रह से ज्यादा बच्चों की मौतें हुई है और ये नहीं बता रहे। मैं कह रहा हूँ ना, अनऑफिशियली उनके फैमिली वालों को बॉडी दी जा रही है।
सिस्टम पूरी तरह फेल है, सबकी जेब गर्म है। अब जिस तरह बच्चा गया उससे पूछो ना कंपनसेशन क्या है।
इधर आम आदमी पार्टी के मुख्यालय के पास बीजेपी ने विरोध प्रदर्शन किया। बीजेपी कार्यकर्ताओं ने कहा कि एमसीडी में आपका बहुमत है, मेयर भी आपकी ही है। ये घटना एमसीडी की लापरवाही के कारण हुई है। कार्यकर्ताओं को रोकने के लिए Delhi Police ने वाटर कैनन चलाई। इधर आम आदमी पार्टी कार्यकर्ताओं ने एलजी सचिवालय के बाहर बीजेपी और MCD commissioner के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। कार्यकर्ताओं ने कहा कि MCD commissioner की नियुक्ति गृह मंत्रालय करता है। कमिश्नर की लापरवाही के कारण जलभराव हुआ और छात्रों की मौत हुई। कोचिंग सेंटर के पास छात्र भी प्रदर्शन कर रहे हैं। दिल्ली के एलजी वीके सक्सेना उनतीस जुलाई को उनसे मिलने पहुंचे। दिल्ली के तेरह कोचिंग सेंटर्स भी सील कर दिए गए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इनमें दृष्टि आईएएस कोचिंग संस्थान का एक सेंटर भी शामिल है। ये सेंटर नेहरू विहार के वर्धमान मॉल के बेसमेंट में चल रहा था। यानी यहाँ पर एक्शन तो लिया जा रहा है, लेकिन एक्शन का जो असर होना चाहिए वो फिलहाल दिखाई नहीं दे रहा है।